जी हाँ, लगातार राज़ारी राची में एडी की कार्रवाई दूसरे दिन भी जारी रही आएस अधिकारी पूजा सिंगल के ठिकानों पर शुक्रवार को ही छापेमारी की गई थी जिसमें नोटों का अमबार मिला था और इस पूरे मामले में सियासी घमासान भी जोर पकड़ चुका है देखिए इस रिपोर्ट के जरे एडी की कार्रवाई दूसरे दिन भी रही जारी जारखन में सियासी घमासान भारी राजधानी राची का ये पल्स सुपर स्पेशियलिटी होस्पीटल है यहां इडी की कार्रवाई दूसरे दिन भी जारी रही प्रदेश की खनंद सचीव आईएस अधिकारी पूजा सिंगल के 25 ठिकानों पर शुक्रवार को छापेमारी की गई जिन में से एक पल्स होस्पीटल भी शामिल है आईएस अधिकारी पूजा सिंगल खनंद सचीव के लगबग देश के 20 ठिकानों में लगबग 30 घंटे से अधीक हो रहे हैं और लगातार चापेमारी चल रही है राजधानी राची के कई कल सुबस लगबग 6 बजे से देखेंगे तो लगातार एडी की टीम जो है राजधानी राची सहीत बिहार बंगाल और कई अलग लग हिसों में लगातार कल चापेमारी की गई जिसमें पल्स होस्पिटल, पुजा सिंगल के सरकारी आवास, काके इस्तित आवास पर और उसके बाद उनके सीए जो है उनके उस पर चापेमारी की गई लगबग राजधानी के हनुमान नगर स्थिर, सोनाली और मोनिका अपार्टमेंट की तस्वीरें रेखिये इसी अपार्टमेंट में पुजा सिंगल के सीए सुमन कुमार का फ्लैट है इडी की कारवाई में यही से नोटों का अंबार मिला था चारखन की खनन सचीव आई-एस पुजा सिंगल के घर पर आज फिलाल जो है इडी का छापेमारी नहीं हो रहा है मगर उनके अस्पताल में लगतार दूसरे दिन भी इडी की छापेमारी की जा रही है और कल जो उनके सीए के घर में चापेमारी की गई थी उनहीं के फ्लैट का मैं नजारा दिखाना चाओंगा यह आप देख सकते हैं कि कोको के सोनल मोनिका फ्लैट है इसी चौथे तल्ले पे उनका 401 नंबर फ्लैट था इसी पर इडी की टीम जो है पूजा सिंगल के 25 ठीकानों के साथ साथ उनके सीए जो यहां रहते हैं सुमन कुमार उनके इस फ्लैट में चापेमारी करती है और कल देर रात तक उनके आवाज से लगभग 17 करोड 31 लाख रुपए बरामत किये जाते हैं इडी की चापेमारी पर सियासी घमासान भी जारी है जब से हमारी सरकार का गठन हुआ है तब से तरह तरह के हथकंडे अपना कर और इस राज्य की जो बहुमत की सरकार है इसे जनता ने चुना इसको अस्थिर करने के लिए निरंतर प्रयास करती रहती है ब्रश्टाचार के मामले को बिल्कुल नहीं होना चाहिए और पूरे देश में इस तरह की कारवाई होनी चाहिए इससे इंकार नहीं करता हूं मैं कहता हूं ब्रष्टाचार को रोकना ही पड़ेगा किन्तु यह जो लोग बोल रहे हैं उनको यह भी बताना चाहिए जब कि इडी अब तक ये क्यों नहीं बता रही है कि किस समय का भ्रष्टा चार है इडी क्यों नहीं बता रही है कि ये कौन सा मामला है जिसके तहत आप छापे मारी कर रहे हैं और जो गड़बणी आई है वो खान मंत्रा ले है खान विवाग का है और खान विवाग के मंत्री कोन है मुख्यमंत्री जी स्वन है मुख्यमंत्री जी स्वन है खान सचीव के भ्रष्टा चार वे खान विवाग पूरी तरह से सभागिता है और मुख्यमंत्री इससे भाग न असत तो अपनी जगह है लेकिन AD की कारवाई में जब्त होई भारी भरकम संपत्ती I.S. पूजा सिंगल के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी करने वाली है अभिशेक के साथ आशिश, Z.Media